आपका नाम क्या? कॉलिस्टिका आप कहां से हो? जारकं से जारकं से सो उनमस्का दोस्तो मेरा नाम है शुवम और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे सो दोस्तो आज का ब्लोग काफी स्पेशल होने वाला है विकॉस आज मैं जा रहो हूँ पार्लमपुर शहर में और बहाँ पे गदर टू मुवी की शूटिंग चल रही है तो उस लोकेशन के उपर मैं आपको ले जाने वाला हूँ तो प्लीस ब्लोग को लास्त तक देखिएगा चलिए ब्लोग को स्टार्ट करते हैं सो अभी आप देख सकते हो सामने बर्प पड़ रही है और इस वार सर्दियों की ये सैकिंड स्नौफ और है मौसम पिछले दो दिनों से बिल्कुल खराब चल रहा है और खराब मौसम के कारण ठंड पड़ गई है यहां पे तो दोस्तो रास्ते में चलते चलते अभी मुझे कुछ बच्चे दिखाई दिये अभी मैं सोच रहा हूं उनके लिए कुछ दिये जाए बेटे आपका नाम क्या है करीना करीना कहां से हो आप अच्छा आप कहां से बेटा जाकरण आप नाम क्या अपका गुलू आपका नाम क्या आप कहां से और जारखंड से आप लिखिल नाव और कहां से आप जारखंड यह से अब मेरे पास कुछ बिस्कीट पढ़े हैं तो मैं सोच रहा हूं कि यार बच्चों को कुछ दिया जाए तो बिस्कीट ही पढ़े हैं तो इनको बिस्कीट ही दे रहते हैं सब्सक्राइब दोस्तों मैं अभी उस लोकेशन के उपर पहुंच चुका हूं जहां पे गदर टू मोवी की शूटिंग चल रही हैं बट अंदर जाने की प्रमेशन अभी नहीं मिल दी हैं तो मैं बाहर की प्रमेशन के पहूंच चुका हूं अभी जो आपने घर देखा उसी घर के अंदर मोवी के गाने का शूट हो रहा था लगबग 26 दिनों के लिए इस घर की बुकिंग करी गई है और इसी घर में गाने का शूट हुआ था और अब भी इसके आसपा जितने भी लोकेशन से बहां पर भी शूटिंग होगी वो शूटिंग लगबग 2 या 3 दिन बाद होगी So finally दोस्तों अभी मैं घर पहुंच चुका हूँ और आज मेरे से छोटा ही ब्लोग बन पाया काफी लंबा ब्लोग नहीं बन पाया बाकी जो जो शूटिंग की लोकेशन थी वो मैंने फोटेज आपको दिखा दी है और अब भी बहां पर वो 20 दिन और रुकने वाले हैं और सबसे बड़ी बात की यार ब्लोग को मैं लंबा इसलिए नहीं बना पाया बिकॉस अंदर जाने भी परमिशन नहीं थी बिकॉस कोवीड प्रोटोकोल की बज़ा से अंदर जाने नहीं दे रहे थे उनके गाट्स तो आज के इस ब्लोग को मैं यहीं पर एंड करता हूँ अगर ब्लोग अच्छा लगा होगा अगर ब्लोग अच्छा लगे तो प्लीज इसको लाइक कीजिएगा इस ब्लोग को जाज़ादा लोगों तक शेर कीजिएगा और हाँ चैनल पे नहीं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा मिलते हैं और भी ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद